आगे बात करते हैं चीन भारत विवाद की। अगले 48 घंटे के लिए भारतीय वायुवीरों की गर्जना से चीन की नींद उड़ने वाली है और दहाड़ भी ऐसी जिसकी गर्जना बीजिंग तक सुनाई देगी। दरअसल आज और कल उत्तर पूर्वी राज्यों में भारतीय वायुसेना मिलिट्री एक्सरसाइज करने जा रही है। भारतीय एयरफोर्स के इस युद्धाभ्यास में कई लड़ाकू विमान, अटैक हेलीकॉप्टर्स और कार्गो प्लेन शामिल हैं। बता दें कि एक प्रशिक्षण युद्धाभ्यास है ये, ताकि ये पता पता लगाया जा सके कि वायुसेना युद्ध की स्थिति के लिए कितनी तैयार है। और ये युद्धाभ्यास ऐसे मौके पर हो रहा है जब अरुणाचल प्रदेश के तवांग में 9 दिसंबर को चीनी सैनिकों ने भारतीय पोस्ट पर कब्जा करने की कोशिश की थी, जिसे भारतीय जवानों ने विफल कर दिया था। तो आप तस्वीरें देख सकते हैं किस तरह से। इसके अलावा तवांग में चीन की हरकतों का रिएक्शन हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में भी देखने को मिला है। यहाँ लोगों ने चीन के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया और नारेबाजी की। साथ ही साथ लोगों ने चीन की जो कायराना हरकत थी तवांग में, उसको लेकर जमकर गुस्सा निकाला है। तवांग में भारतीय सेना न सिर्फ अलर्ट पर है, बल्कि चीन की किसी भी हिमाकत का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए पूरी तरह से तैयार है। हमारे सहयोगी चैनल नवभारत के सहयोगी प्रियांक त्रिपाठी तवांग के ग्राउंड जीरो से आपके लिए ये खास रिपोर्ट लेकर आए हैं। आइए आपको संगतसर झील के पास लेकर चलते हैं, जहां ठंड से झील का पानी बर्फ में तब्दील हो रहा है।
संगतसर लेक की ये सीधी तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से भारत की जो फौज है वो यहाँ पे अपना डोमिनेंस बनाई हुई है। ये जो ऊंची पर्वत की श्रृंखलाएं हैं वो ये वो श्रृंखलाएं हैं जो भारत और चीन की सीमा को एक दूसरे से अलग करती है। अगर आप इस सफेद कलर की जो लाइन है, ये जो रास्ता जो जा रहा है उसको अगर आप देखें तो यही वो रास्ता है जो भारत और चीन की सीमा को एक दूसरे से अलग करता है। लेकिन भारत की फौज अभी भी इन एरियाज में अपना डोमिनेंस बनाई हुई है। महज 10 माइल दूर हैं हम चीन के लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से। हम इस समय संगतसर की तरफ है जो बमला के पास है। एक तरफ जहां China ने एक फेस ऑफ जैसी स्थिति उत्पन्न कर दी थी, वहीं दूसरी तरफ भारत और चीन की सीमा की जो एलएसी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, वहां पे हर तरफ फौजें मौजूद हैं। एक बार फिर से हम आपको दिखाएं कि किस तरीके की ये पहाड़ियां हैं। ये बिल्कुल सीधी चट्टान है जिस पे किसी भी इंसान की चढ़ने में काफी ज्यादा मुश्किलात पैदा होती हैं। बाएं तरफ भी अगर हम आप देखें, ये संगतसर लेक जो एक अर्थक्वेक के बाद अचानक सामने आ गया था, उसके इर्द गिर्द पहाड़ों की श्रृंखलाएं हैं। लेकिन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात जो Times Now भारत आपको लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से महज 10 माइल की दूरी से दिखा रहा है, वो है कि किस विषम परिस्थितियों में भी भारत की फौजें हैं। आप देखिए नीचे ये जो पानी की श्रृंखलाएं हैं, ये जो पानी जा रहा है वो अब धीरे धीरे बर्फ में तब्दील होने लगा है। तकरीबन पंद्रह से बीस दिन पुरानी ये बर्फ की जो चट्टाने हैं वो दिखाती हैं कि किस तरीके से भारत की फौजें इन पानी को गर्म करके ही अपनी जिंदगी को मजबूत रखती हैं और किस तरीके से भारत की फौज आने वाले दिनों में भी भले स्थिति और खराब हो, भले मौसम और खराब हो, इन वादियों में, इन पहाड़ों के बीच अपने देश की रक्षा करेगी, अपनी सीमाओं को उसी तरीके से बचा के रखेगी, क्योंकि ये दो हज़ार बासठ का भारत, उन्नीस सौ बासठ का भारत नहीं है, ये 2022 का भारत है।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश।